जैहिन दोस्तों कैसे हैं आप लोग तो आज हम बात करने वाले हैं साल 2021 में आई एक स्लाश्टर फिल्म सूपर होश्ट के बारे में फिल्म के स्टार्टिंग में हमें टेरी और क्लेर नाम के दो व्लॉगर्स दिखाया जाते हैं जो एक ट्रैवल व्लॉगर्स थे और वो घूम के व्लॉग्स बनाया करते थे उनका यूट्यूब पे एक चैनल होता है जिसका नाम होता है सूपर होश्ट और वो सभी रेंटल घरों में जाके वहाँ पे रहके रिव्यू दिया करते थे अगले दिन वो लो जंगलों में एक कैबिन के अंदर रहने के लिए जा रहे थे और वो घर बहुती आलिशान था जिस घर के होश्ट का नाम था बेटी और लू जब क्लेयर टेरी के आसपास नहीं होती तो वो रिकॉर्डिंग करता है और वीवर्स को बताता है कि बहुत जल्द वो क्लेयर को प्रपोस करने वाला है वो उने वो रिंग भी दिखाता है जो कि बहुती सुंदर थी जब क्लेयर और टेरी वहाँ पे पहुंचते हैं तो वहाँ पे एक अजीव सा सन नाटा था उसके बाद वो दोनों घर के अंदर जाने के लिए कोट डालते हैं लेकिन वो कोट काम नहीं कर रहा होता जिससे कि वो बहुत परिशान हो जाते हैं उसके बाद टेरी होश के दिये हुए नंबर बे कॉल करता है जिसे पहरे रिंग जा रही थी लेकिन बाद में उस पर रिंग नहीं जाती और तब ही उसके फोन का नेटवर्क भी पूरी तरह चला जाता है जिसे देख के वो बहुत जादा है यह देख के वो दोनों बोर हो जाते हैं तो बाहर ही रिव्यू वीडियो बनाने लगते हैं तब ही उनके बाद रिबेका नाम की एक लड़की आती है जो कि उनसे हाल चाल पूछती है और उन्हें बताती है कि वो इस घर की मालकिन है उन दोनों के काफी अजीब लगता है क्योंकि उनके मालक का नाम कुछ और था रिबेका उन्हें बताती है कि उसने इंटरनेट पे फेक नाम रखा हुआ है तो यह पिछली किरायदार वक्त से जादा ही इस घर में रहना चाहते थे वो रिबेका को ये बात बताता है तो रिबेका उससे कहती है कि वो कल सुबह आईगी और उसे ठीक कर देगी तब ही क्लियर रिबेका की तरफ कैमरा घुमाती है तो रिबेका कोई जवाब नहीं देती क्योंकि वो बहुत जादा शर्मा रही थी क्लیئر उससे कहती है कि वो व्लॉगर्स हैं तो उनके साथ कैमरास हमेशा रहते हैं लगिन रिबेका उससे कैमरास की आतत नहीं है वो उन्हें वहाँब रिकॉर्डिंग करने की अनुमती दे देती है और उसके बाद वहाँ से चली जाती है उसके बाद वो दोनों उस घर का vlogg बनाना शुरू करते हैं और उस घर में एक cat house और storage भी मौझूद था जिसे देख के वो दोनों काफी ज़्यादा खुछ हो जाते हैं वो notice करते हैं कि उस घर में जरूरस से जाधा security केमराज हैं जिसे देखे हो काफी हरान हो जाते हैं और सोचते हैं कि आखिर ऐसा क्यों हैं। वो दोनों आपसें बाते करते हैं कि आखिर उनके सब्सक्राइबर्स इतने कम क्यों हो रहे हैं। तो Claire Terry से कहती है कि वो चिंता ना करें जल्दी से उनके सब्सक्राइबर्स भी बढ़ना शुरू हो जाएंगे सब्सक्राइबर्स से याद आया दोस्तों प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाएं नोटिफिकेशन के लिए क्योंकि हम 5 लाग सब्सक्राइबर्स के बहुत जादा करीब हैं Claire और Terry के व्यूज गिरते जा रहे थे जिसकी वज़े से उनकी कमाई नहीं हो पा रही थी और वो लोग अपना खर्चा भी नहीं निकाल पा रहे थे तेरी के पिता ही उनका खर्चा दिया करते थे इससे वो दोनों काफी जादा परेशान थे अगले दिन टेरी उठता है और अपने चैनल के लिए वीडियो रिकॉर्ड करता है और कुछ दिर बाद जब क्लेयर की आँखे खुलती है तो अपना फोन चेक करती है जहां उनके चैनल के सस्पेंशन का मेसेज आया हुआ था ये देखके वो काफी घबरा जाती है और सोचती है कि आखर उनके साथ ऐसा क्यों हो रहा है वो टेरी से कहती है कि उसे लगता है कि शायद उस हांटेड हाउस की होश्ट ने इस सब किया है कि उसने शायद उनके पिछली वीडियो पे रिपोर्ट किया है इस वज़े से उन पे आक्शन लिया गया है दोस्तों उसने ऐसा इसी लिए किया था कि वो घर हांटेड नहीं था बलकि उन लोगोंने जान बुचके उसे हांटेड बनाया था व्यूज पाने के लिए तभी क्लेयर बाहर जाती है और कॉल पे हेल्प सेंटर से बात करती है ताकि उसकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सके तभी वहाँ बे रिबेका आ जाती है और क्लेयर उससे कहती है कि वह अंदर चली जाए जिसके बाद वह अंदर जाती है और वाश्रूम में जाके वह नल को ठीक करती है ठेरी उससे पूछता है कि क्या वो ठीक हो गया तो वह उससे कहती है कि वह उससे ठीक करने में नाकामयाब हुई है टेड़ी उससे कहता है कि वो चिंता ना करें वो दूसरा वाश्रूम इस्तमाल कर लेंगे तभी क्लियर अंदर आती है और उन्हें बताती है कि उनका चैनल वापस आ सकता है उन लोगों ने उनके चैनल को रिव्यू में डाला हुआ है और अगर वो एकदम सही रहा तो उनका चैनल वापस आ जाएगा जिसे उनके रिवेका भी खुश हो जाती है और उन्हें बाई बोल कर वहां से चली जाती है रात को जब वो दोनों सो रहे होते हैं तो उन्हें घर के अंदर से कुछ आवाज आती है जिसे सुनके वो दोनों डर जाते हैं और उन्हें लगता है कि शायद घर में कोई और भी मौजूद है पुलिस को कॉल करना चाहती है लेकिन उसमें बिल्कुल भी नेटवर्क नहीं आ रहे थे जिसके वो पुलिस को कॉल नहीं कर पाती तब उन्हों टॉलेट में से फलश की आवाज आती है और जब वो वहाँ पे पहुँचते हैं तो उन्हें वहाँ पे किसी का नकली दात मिलता है जिसे देख के वो दोनों बहुती जादा डर जाते है अगर उसे जब टेरी उटता है तो उसके फोन में इक नोटिफिकेशन आता है और जब वो फोन खोलता है तो उसे पता चलता है कि उनका चैनल वापस आ गया है इस उनके वो बहुत जादा खोश हो जाता है और क्लेर को ये बात बताना चाहता है जब वो नीचे किचन में पानी पीने के लिए आता है तो देखता है कि वहाँ पे रिबेका पहले से ही मौजूद है रिबेका उसे बताती है कि उसने उन दोनों के लिए आज ब्रेकफ़स्ट बनाने का सोचा इसलिए वो यहाँ पे आ गई उनके लिए breakfast बनाने के लिए इस उनकी टेरी खुश हो जाता है और वो Claire को भी नीचे बुलाता है और वो दोनों वहाँ पे मिलके Rebecca का बनाया हुआ नाश्ता करते हैं Claire camera की तरफ देखती है और Rebecca का शुक्री आदा करती है उनके लिए नाश्ता बनाने के लिए तब ही वहाँ के एक speaker से Rebecca की आवाज आती है जो कि उनसे कहती है कि thank you कोई ज़रूरत नहीं है और उन्हें पता चलता है कि Rebecca इन camera's की मदद से उन पे हमेशा नजर बनाये हुए थी वो इस बात को नजर अंदाज कर देते हैं और फिर से vlogging करना शुरू कर देते हैं Claire बोलती है कि इस घर की ओनर बहुत ही अजीब है तो Terry उसे रोकता है और उससे कहता है कि उन्हें ये सब बातें यहां पे नहीं करनी चाहिए क्योंकि हो सकता है कि वो उनकी बातें सुन रही हो तब ही Terry एक CD लाता है और उस पे चड़के वो camera को disconnect कर देता है ताकि उनकी आवाद उस तक ना पहुँच सके इस से वो दोनों कुछ उजाते हैं लेकिन तब ही उनकी खिट्गी पे कोई पथर मारता है जिससे वो दोनों बहुत सब्सक्वादा धर जाते हैं तब ही क्लियर खिट्गी ये नीचे देखती है और उससे वहाँ पे कोई नज़र आता है और जब वो नीचे जाती है तो वहाँ पे कोई भी नहीं था Zabih उनके सामने विरा आती है जो कि उनने बताटी है कि उसने ही उनके घर पे पथर मारा है क्योंकि उनके व्लॉगऑगिंग की वज़े से सभी उसके घर को भूतिया समझ रहे हैं और कोई भी वहाँ पे रहना बिलकुल नहीं चाहता उसकी वएसे उसको काफी नुकसान हुआ है तो वो उसकी भरपाई करें प्लेयर उससे कहती है कि इसमें उनकी कोई भी गलती नहीं है उन्होंने बस इंजॉयमेंट के लिए बनाया था और उन्हें नहीं पता था कि उसके साथ ऐसा हो जाएगा तभी रिबेका वहाँ पे आ जाती है और उनसे पूछती है कि यहाँ पे क्या चल रहा है क्लेयर उसे बताती है कि इस औरत ने उसकी खिटकी तोड़ दी है और यह सुनके रिबेका वह बहुत जादा गुसा आ जाता है वो वेरा से कहती है कि वो तुरंत यहाँ से चली जाए वरना वो पुलिस को बलाएगी जिसे डर के वेरा वहाँ से चली जाती है रिवेका टेरी और क्लेयर से कहती है कि अब वो इंटर्वी देने के लिए तैयार है तो वो दोनों से अंदर ले जाते हैं और उसका इंटर्वी लेते हैं यहां वो दोनों देखते हैं कि रिवेका बहुत जादा अजीब तरह से बिहेव कर रही है जोगी काफी अजीब बात थी रिवेका उन्हें बताती है कि ये घर उसके पिता का हुआ करता था लेकिन जब उसकी माँ की मौत हुई तो उसका पिता उसे छोड़ के चला गया और उसने ये घर उसके नाम कर दिया और वो किसी और से शादी करके कहीं और रहने लगा का बहुत जादा पागल है और उसके जैसे पागल लोग ही वीवर्स को पसंद आते हैं वो कहती है कि वो उसके साथ और भी शूटिंग करेंगे ताकि उनके व्यूस बढ़ सकें क्लियर के जाने के बाद टेरी अपने सब्सक्राइबर्स से कहता है कि कल वो क्लियर को सब के सामने प्रपोस करेगा तब यह हम टेरी के पीछे किसी को देखते हैं जो की وہाँ से भाग जाती है और ये देख टेरी भी घबरा जाता है कि आखिर वहाँ पे कौन था अगले सुबर टेरी क्लियर को पहाड़ों पे ले जाता है और वहाँ पे उसे रिंग दिखा के प्रपोस करता है लिए क्लियर को लगता है कि शायद वो वीडियो के लिए उसके साथ प्रैंक कर रहा है टेरी उससे कहता है कि वो मजाग नहीं कर रहा है वलकि ये हकीकत है और उ भर के ओनर का नाम बैटी और लूर लिखा हुआ था ये देखके टेरी समझ जाता है कि जरूर यहाँ पर कोई गड़बड है यसी जो क्लियर से कहता है कि उन्हें भी यहाँ से चलना चाहिए लिए क्लियर वहाँ से नहीं जाना चाहती थी यशी लिए वो रिबेका के कहने पर वहाँ पर सब कुछ शूट करने लगती है रिबेका उन दोनों को लेके जंगल की ओर जाती है जहाँ पर हम देखते हैं कि उसने एक औरत को बांध रखा है जब वो उसके मूँ से कबड़ा हटाती है तो वो देखते हैं कि वो कोई और नहीं बलकी वेरा है इसे उसने किडनाब कर लिया है और उसे सजा देने का सोचा है यह देख कि वो दोनों डर जाते हैं और रिबेका उनसे कहती है कि वो लोग कोई कम नहीं है उन दोनों की वज़े से कई सारे लोगों का नुकसान हुआ है और वो अपनी वीडियो के लिए कुछ भी करने को तैयार है वो उनसे कहती है कि अगर उन्हें अच्छा कॉंटेंट चाहिए तो वो से एक अच्छा कॉंटेंट देने के लिए तैयार है ये कह कि वो वेरा के मुँँ में चाकू हुसा देती है जिससे उसकी मौत हो जाती है ये देख कि वो दोनों काफी डर जाते हैं और चिलाने लगते हैं लेकिन तभी वेरा उटती है और उन्हें बताती है कि ये बस एक प्रैंक था वो भी उने सबक सिखाने के लिए ताकि उन लोग को पता चल सके कि आखिर उनके साथ वो लोग क्या करते हैं तभी रिबेका उनका कैमरा चीन लेती है और उनसे कहती है कि इस एरिया की कोई भी वीडियो वो अपलोड नहीं करेंगे वो उस कैमरा को वेरा को दे देती है और उससे कहती है कि वो इसे बेचे और अपने पैसे कमा ले क्योंकि उन लोगों की वज़े से उसे काफी नुकसान हुआ है यह कै कि वो दुनों वहाँ से जाने लगते हैं ये देख कि वो दोनों काफी डड़ जाते हैं और वहां से भागने लगते हैं और Rebecca camera on करके उन दोनों का पीछा करने लगती है Claire और Terry भागते हैं वे वापस उस घर में पहुँचते हैं और खुद को lock कर लेते हैं और खिड़ी बाहर वो Rebecca गो देखते हैं जो कि उन्हें देखकर smile कर रही थी और उसके हाथ में उनकी गाड़ी की चावी थी जिससे वो वहां से भाग नहीं सकते थे Rebecca उन्हें बताती है कि उसने उनके वीडियो का thumbnail देखा है जहांपे वीउस पाने के लिए उसकी फोटो पे उन्होंने पागल लिख रखा था क्लियर उससे कहती है कि वो उन्हें यहां से जाने दे और वो कोई भी उसकी वीडियो अपलोड नहीं करेंगे इस उनके Rebecca कोई भी जवाब नहीं देती और वहां से चली जाती है उसके बाद क्लियर स्टोर रूम में जाती है एक्जिट ढूनने के लिए और वहां भी उससे धीर सारे मॉनिटर्स नजर आते हैं जिस पर कैमराज की फुटेज आ रही थी यह देख के वो समझ जाती है कि Rebecca सारे वक्त उसी रूम में मौजूद थी और वो उन पर हर समय नजर गड़ाई हुए थी तबी स्पीकर पर Rebecca उन्हें बताती है कि वो उस घर की किरायदार थी उसने उन्हें मनाने की कोशिश करी लेकिन वो लोग बिल्कुल भी नहीं माने इसलिए Rebecca ने उनको और उनकी बिल्ली को भी मार दिया यानि एगर उसी ओल्ड कपल का थे जिसके बारे में Rebecca बात कर रही थी और वास्टरूम में जो दात मिले थे वो उसी ओल्ड कपल के थे तबी टेरी को क्लेर के चीखने की आवाज आती है और जब वो वहाँ पे पहुंचता है तो देखता है कि टेरी को Rebecca ने पकट रखा है तबी Rebecca क्लेर का गला काट देती है जिससे उसकी मौत हो जाती है यह देखके टेरी उससे लड़ने की कोशिश करता है लेकिन Rebecca उसके पेड़ में चाखू हुसा देती है जिससे वो जखमी हो जाता है तबी Rebecca उसका कैमरा आउन करके उसका पीछा करने लगती है और देखती है कि वो कार के पास बैठा हुआ है तो वो उसे जहान से माल डालती है उसके बाद वो आपस घर में आती है ताकि वो क्लेगर की लाश को ठीकाने लगा सके लेकिन तब ही उसकी नदर उस स्क्रीन पे जाती है जहां वो देखती है कि क्लेगर ने लाइफ श्रीम चालू कर दी थी जिसके वएसे उसके मॉर्डर सारे रिकॉर्ड हो गए है लेकिन जब वो लोगों के कॉमेंट पढ़ती है तो उसे पता चलता है कि लोग उनकी बात पे विश्वास नहीं कर रहे थे यह उन दोनोंने मिलकर बहुत सारे फ्रॉड किये थे तो मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद